इससे पहले कि मेरा शैतान जाग जाए, मैं तुम लोगों को आखिरी चेतावनी दे रहा हूं, इस जगह को छोड़कर कहीं और जाकर सर छुपाओ। चले जाओ यहां से।
बस माधव, अगर सोच रहे हो कि हम तुम्हारी सहानुभूति का इंतजार कर रहे हैं तो गलत हो। वो रामदत्त शर्मा की जरूरत थी, पर आज हालात बदल गए हैं। तब हम रोते थे, पर आज नहीं। आज हमारा मकसद एकदम साफ है। तुमसे बदला लेने के लिए आज हम सब यहाँ इकट्ठे हैं और तुम्हें मौत के घाट उतारने से कोई नहीं रोक सकता हम लोगों को।
आज हमने अपने उन्हीं पुराने दुखों को इकट्ठा करके अपनी ताकत बना ली है। देख लो हम लोगों की तरफ, हम हैं अन्नपूर्णा ग्रुप।
हमें माफी देने वाले तुम कौन होते हो? चलो निकलो यहाँ से। चंद्रगिरी के माधव।
साहब, तेरी इतनी हिम्मत कि मेरे पापा पर हाथ उठाए।
अज्जू,
माफ कीजिएगा पापा। चंद्रगिरी के माधव मेरे पिताजी हैं, कोई साधारण आदमी नहीं है। आदर्श हैं वो एक। सही को सही और गलत को गलत सिखाने वाले आदर्श गुरु हैं वो। उस मूर्ति को गिराने की कभी कोशिश मत करना, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अगर फिर कभी दोबारा ऐसा करने की कोशिश की तो तेरे सर के चीथड़े उड़ा दूंगा। ब्रदर, अपने भाई को जरा कंट्रोल में रखो, उसे गुस्सा कुछ ज्यादा ही आता है। गुस्से को कम करो, वरना इस गुस्से को सफेद कपड़े में लपेटकर शमशान तक पहुंचा दूंगा। मेरे पापा को कभी भी अकेला मत समझना, क्योंकि उनके पीछे मैं खड़ा हूं पहाड़ जैसा। ये बात तुम कभी भी मत भूलना।
अच्छी लगी तुम्हारी बातें। <laughs> माधव के अंदर जो जवानी का खून था वही तुम्हारे अंदर दिख रहा है मुझे। थोड़ी ताकत और बढ़ा दो, अभी कमजोर हो। तुम जानते हो किससे लड़ रहे हो? हम तीनों को अच्छे से पहचान लो। <laughs> हमारे बारे में सब कुछ अपने पिताजी से पूछ लो।
<laughs> तुम्हारी बात मैं समझ गया, लेकिन ताकत मुझे नहीं, तुम्हें चाहिए, क्योंकि पैसा भले तुम्हारे पास ज्यादा है लेकिन अकल कम है। ब्रदर, जुनून अच्छी बात है, पागलपन नहीं होना चाहिए। जिद्दी होना अच्छी बात है, जिद पकड़कर बैठना अच्छा है। तुमने जितने भी कारतूस अपनी बंदूकों में भरकर रखे हुए हैं, चंद्रगिरी के माधव को ऊपर पहुंचाने के लिए कम पड़ेंगे। मेरी आदत नहीं है कि मैं बार बार कुत्ते की तरह भौंकूं, सिर्फ काटता। ग्रहण तुम्हारा इंतजार कर रहा है, जो तुम सबका सर्वनाश कर देगा।
हाँ अज्जू, ये लो, कल रात साढ़े नौ की फ्लाइट है।
पापा बात यह है, मुझे अब कहीं नहीं जाना।
हम्म, क्यों नहीं जाना?
ये तुम भी जानते हो वो क्यों नहीं जाना चाहता, फिर भी मैं बताता हूं।
आप शांत रहिए, इसे जवाब देने दीजिए। हम्म,
अ, पापा, पहली वजह, क्लासेस वैसे भी कल खत्म होने वाली हैं, कॉलेज वाले स्टडी लीव देंगे।
और दूसरी दूसरी वजह बताओ मुझे।
पापा, इस मुसीबत में आपको अकेला नहीं छोड़ सकता।
अपनी मुसीबत से मैं खुद निपट सकता हूं, तुम टांग मत अड़ाओ।
अगर पिता मुसीबत में हो तो ये बेटे का फर्ज बनता है कि उसकी मदद करे।
दो साल हो गए हैं चंद्रगिरी से बाहर रहते हुए इसे। इन दो सालों में न जाने कितने ही मामलों को मैं खुद अकेले निपटा चुका हूं। उस समय तो इसके बारे में कभी नहीं कहा कि इसकी मदद ले लूं।
पापा, अब सब बदल गया है। ये अन्नपूर्णा ग्रुप, ये ठीक लोग नहीं लगते हैं।
कौन ठीक है कौन नहीं ये मुझे समझाने की जरूरत नहीं है। मैं जो कह रहा हूं वो तुम करो। माधव अकेले अपने मामले निपटा सकता है, उसे तुम्हारी जरूरत नहीं। अब जाओ।
ठीक है।
एक बेटे का दिल क्या चाहता है, एक बाप होने के नाते मैं ये अच्छी तरह से जानता हूं। आज मैं तुम्हारा बाप हूं, पर कल किसी और का बेटा भी था। पर एक बेटे का दिल अपने बाप के दिल को कभी नहीं समझ सकता। मेरे बारे में ज्यादा मत सोचो बेटा, मुझे कुछ नहीं होने वाला। जाओ।
अज्जू पे सख्ती करके आपने अच्छा नहीं किया साहब।
जानता हूं मैंने अच्छा नहीं किया, पर उसे अन्नपूर्णा गोडाउन क्यों लेकर आए, वो भी गन के साथ?
वो गन तो एस पी चंद्रशेखर।
पर उसके हाथ में गन देने से पहले तुम्हें सोचना था।
गलती हो गई मुझसे,
हम्म जमाल, ध्यान से सुनो। एक बार जब गन किसी के हाथ लग जाती है तो जिंदगी भर श्राप की तरह उसका पीछा नहीं छोड़ती वो। अज्जू के बारे में मैंने ऐसा कुछ कभी सोचा नहीं है, होना भी नहीं चाहिए।
अब आगे से ऐसा नहीं होगा।
अगर दोबारा ऐसा हुआ तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
हम्म।
तुम्हारा जाना निश्चित है?
<laughs> जाना तो पड़ेगा ही। तुमने सुना नहीं पापा का ऑर्डर? पापा को जानने के लिए पापा बनना जरूरी नहीं, अच्छा बेटा बनना ही काफी है, और मैं वही बन रहा हूं। उनके साथ मैंने बहस इसलिए नहीं की क्योंकि मैं उनका मूड खराब नहीं करना चाहता था। पर मैंने एक बात अच्छी तरह से सोच ली है, मैं उनसे फ़ोन पर बात करता रहूंगा। चंद्रगिरी में अगर कुछ भी गलत हुआ तो मैं तुरंत लौट आऊंगा।
हाँ, हे भगवान, दिया बुझ गया।
शायद तेल खत्म हो गया होगा।
नहीं, तेल तो भरा हुआ है। तुम्हारा इस तरह से जाना शायद माँ को भी पसंद नहीं।
सच है, आपको भी पसंद नहीं कि मैं इस घर को और पापा को छोड़कर जाऊं। <laughs> अगर वाकई आपके और पापा के मन में मेरे लिए थोड़ा सा भी प्यार है तो फिर आप उनका मन क्यों नहीं बदल देती? आज जो हालात यहाँ हैं उनमें मैं पापा को अकेला छोड़कर नहीं जाना चाहता, पर क्या करूं, जाना तो पड़ेगा ही, मजबूरी है। प्लीज।
आइए सर।
हम्म
सर आपके बारे में ही सोच रहे थे कि आप कब चार्ज लेंगे।
यहाँ सभी सुपीरियर ऑफिसर्स के सबॉर्डिनेट हैं, जो कि गलत है। सीनियर और जूनियर मिलकर काम करेंगे तभी पब्लिक के नजदीक आ पाएंगे। यही मैं चाहता हूं।
सर।
हमारे पुलिस स्टेशन में ज़्यादा इश्यूज नहीं है सर।
ये वही पुलिस स्टेशन है ना जहां दिन दहाड़े मैजिस्ट्रेट के सामने एस पी को गोली मारी गई थी? और इंस्पेक्टर, इसी पुलिस स्टेशन के अंदर जाली करेंसी का केस चल रहा है।
जी हाँ सर।
हाँ, मैं नहीं चाहता कि दोबारा ऐसा हो।
सर।
ये मेरी टेरिटरी है, okay?
Sir.
Varghese, Security guard को बुलाओ, ड्राइवर को बुलाओ, पूछताछ करनी है।
Sir. Sir.
Officially I am very strict. जब ड्यूटी की बात होती है तब मैं किसी को नहीं बख्शता। अगर कभी किसी तरह की बदनामी होती है तो वो पूरे डिपार्टमेंट की होती है। तब मैं बिना सोचे सबका जीना हराम कर दूंगा। पिछले एस पी चंद्रशेखर की मौत और एम्बुलेंस करेंसी केस, ये दोनों केस हमारे लिए बहुत मायने रखते हैं। So we have to unearth the mystery around both these cases at any cost.
Sir.
Sir.
Varghese, मुझे उन दोनों केसेस की फाइल्स ला कर दो।
Sir. Sir. Hmm
Sir.
sir.
Engine number eight zero eight two nine three seven, registration number T N eight seven three seven.
Registered owner Tamil Nadu का है, कोयम्बटूर का कोई मिस्टर नागराज।
उन्हें कस्टडी में लिया या नहीं?
सर नहीं लिया।
हम्म, वाई?
वो कोयम्बटूर में अन्नपूर्णा ग्रुप के राइस मिल में मैनेजर हैं।
So what? अगर वो किसी पावरफुल राइस मिल कंपनी में मैनेजर है तो उसे अरेस्ट नहीं कर सकते?
सर हमने आई जी को रिक्वेस्ट भेजी है, लेकिन अभी तक हमें कोई ऑर्डर नहीं मिला है।
नहीं मिला है ऑर्डर, नहीं मिला है तुम्हें। आई जी को रिक्वेस्ट भेजने की कोई जरूरत नहीं। ये एस पी वेट्रिवल मारन I P S काफी है, समझ गए ना?
सर।
Check the engine number.
हैं? नंबर कुछ अलग लग रहा है सर, इंजन का नंबर अलग है
हम्म, और यहां जो नंबर लिखा है, फॉरेंसिक टीम के पास इन्वेस्टिगेशन के लिए भेजी गई गाड़ी कोई और है।
सर। लेकिन अब,
सच बताओ, कितने में बेचा खुद को?
नहीं सर, मैं वैसा आदमी नहीं हूं।
तो ये नंबर कैसे चेंज हो गया? तो अब मैं समझा तुमने कोयम्बतूर के राइस मिल मैनेजर को अरेस्ट क्यों नहीं किया। अरेस्ट किया होता तो उनसे तुम्हारा कमीशन तुम्हें कैसे मिलता, इसी बात की चिंता हुई होगी ना तुम्हें उस वक्त। नया एफ I R लिखो और उसमें इस इंजन नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर को लिख लो। मैं जानना चाहता हूं कि यह गाड़ी किसकी है, चाहे वो जो हो, उसे मेरे सामने ले आओ। Bring him, bring him to my office.
हम्म, अपने दिमाग से टेंशन निकाल दो और अपनी पढ़ाई पर पूरा ध्यान दो। तुमने मुझसे वादा किया है कि तुम पढ़ाई में टॉप आओगे।
जरूरत पड़ी तो आपको फोन कर देंगे।
शंकर जी, इसकी यहाँ कोई ज़रूरत नहीं है। हुँ? क्या हुआ वर्गीस, तुम्हारे परिवार में सब ठीक ठाक तो है ना?
कुछ खास नहीं, वो क्या है, जरा कंफ्यूजन है। फेक करेंसी के साथ जो एम्बुलेंस पकड़ी गई है वो आपके नाम पर है। ये कैसे हुआ कुछ समझ में नहीं आ रहा, लेकिन इसके लिए आपको एस पी ऑफिस में आना पड़ेगा। नए एस पी साहब ने कहा है आपका स्टेटमेंट लेकर वो आपको तुरंत छोड़ देंगे।
वो एस पी यहाँ क्यों नहीं आता?
मैंने उनसे कहा था, पर वो जरा स्ट्रिक्ट हैं। क्या है ना कि काफी सालों से उत्तर भारत में थे, तो ज्यादा सवाल जवाब उन्हें पसंद नहीं है।
<laughs> ऐसे ही होते हैं बड़े स्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर्स। चलो आता हूँ।
अ, सर आप मेरी गाड़ी में चलिए ना।
वर्गीस, तुम अच्छी तरह से जानते हो माधव हमेशा इंसाफ और कानून के सामने अपना सिर झुकाता है और हमेशा झुकाता रहेगा। आप अपना फर्ज निभाइए, चाहे कोई भी हो, उसे कानून से ज्यादा महत्व मत दीजिए। एस पी ऑफिस में स्टेटमेंट देने के लिए जाना है तो अपनी गाड़ी से नहीं जाऊंगा, जीप से ही जाऊंगा, आपकी जीप में। और तुम इन सब के लिए अपनी यात्रा कैंसिल मत करना। जमाल, पता लगाओ हमारी रजिस्ट्रेशन वाली एम्बुलेंस वहां कैसे पहुंच गई और सारी डिटेल्स लेकर एस पी ऑफिस पे पहुंचो।
हाँ।
वर्गीस, चलो।
चलिए।
रुको, मैं भी आ रहा हूं।
पर आप तो जा रहे हैं।
चलो चलते हैं जमाल।
Welcome mister Madhav, welcome to my office.
Vetrivel Maran I P S, आप हैं वो स्ट्रिक्ट ऑफिसर जिन्होंने एस पी की जगह ली है। कैसा चल रहा है?
सब कुछ कुशल मंगल चल रहा है मेरे लाइफ में माधव।
<laughs> अच्छा है, प्रार्थना करता हूं वैसा ही चले। जगदीश और मुकुंद के आदमी, रामदास शर्मा के बच्चे, ये सारे लोग आज इकट्ठे होकर एक शक्ति बन गए हैं। जब सारे दुश्मन इस तरह मिलकर एक हो जाते हैं तो अच्छा ही होता है। एकता में ताकत होती है।
मैंने यहां आपको लेक्चर देने के लिए नहीं बुलाया, बल्कि जो जाली नोटों से भरा हुआ एम्बुलेंस है, उस गाड़ी का रजिस्ट्रेशन आपके नाम पे है, यही पूछने के लिए बुलाया। अब नहीं बच सकते माधव, जुर्म आखिर जुर्म होता है।
राजा महाराजाओं की कहानी सुन चुके होंगे। उन्हें जो पालतू कुत्ते पालने का बहुत शौक होता है, तुम उसी की एक ब्रीड हो। मुझे याद आ रहा है कि कई साल पहले मैंने तुम्हारा ट्रांसफर करवाया था क्योंकि रामदत्त शर्मा के साथ मिलकर तुमने बेईमानी की थी। पर उस समय एक बात कहना भूल गया था तुम्हें, दोबारा शक्ल मत दिखाना। इसीलिए आज तुम वापस उसी कुर्सी पर बैठे हुए हो।
बंद कर अपना मुंह, मेरे सामने बकवास करता है तू। तेरी तो। जब से मेरा ट्रांसफर कराया तब से मैं तुम्हें भूल नहीं पाया माधव, पर आज राम मुकुंद और हम वापस मिल गए हैं, इसीलिए कह रहा हूं तुम अपने हद में रहो, नहीं तो यहीं के यहीं तुम्हें दफना दूंगा, समझे? एक बात अपने दिमाग में भर ले, तू अब नहीं बचेगा।
सर, सर दरवाजा खोलिए सर। सर क्या हुआ सर? ओ, ओ मा, Madhav sir, Madhav sir, sir ये आपने क्या कर दिया सर? माधव सर को क्यों मारा?
क्यों मारा? जाली नोटों का धंधा करता है, लगता है तुम दोनों की बहुत अच्छी जमती है, हाँ? लेकिन मेरे सामने नहीं चलेगा। आज के बाद तुम मेरे सामने इस आदमी से कभी भी ऐसे झुककर बात नहीं किया करोगे, समझे कि नहीं? तुमने सुना कि नहीं मैं क्या कह रहा हूं?
Sir.
That's it. हाँ।
हाँ,
माधव सर मुझे माफ कर दीजिए सर, नहीं जानता था वो आपका ये हाल करेंगे।
कोई बात नहीं, लेकिन यहां जो कुछ भी हुआ वो अज्जू को पता न चले।